फेस पर हम ना जाने रोज कितने तरह की क्रीमे लगाते हैं, कितने तरह के पैक यूज करते हैं, और कितनी बार फेशिल करवाते हैं, और कितने पैसे हम अपने फेस के लिए खर्च करते हैं, लेकिन पैरों की तरफ हम बहुत ही कम ध्यान देते हैं, तो इसलिए आज मैंने तो वैसे ही कर सकते हैं और हम अपने पैरों को सुंदर बना सकते हैं पैटिक्यूर करने के लिए टब में गरम पानी डाला है पानी उतना ही गरम करना है जितना हमारी स्किन टॉलरेट कर सके और साथ में पानी में डाला है शैंपू हम कोई भी शैंपू यूज कर सकते हैं शैंपू डालने के बाद पानी में ओजोन पैडिकॉर पाउडर डाला है तो पहले पैडिकॉर करने के टाइम हाइडरोजन परक्साइड यूज की जाती थी आज कल ये पैडिकॉर पाउडर आता है तो आप देख सकते हैं ये ओजोन पैडिकूर पाउडर ये स्पेशली पैडिकूर के लिए होता है और एक चुटकी पानी में इनोंने डाली है बोड़ी एक्सप्लोइटिंग सॉल्ट की तो आप नॉर्मल सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं पैडिकूर का सबसे पहला स्टेप अगर आपके पैरों पर कोई भी नेल पेंट लगा है तो आप उसको नेल पेंट रिमूवर से साफ कर लें गरम पानी में शैंपू, पैडिकूर पाउडर और सॉल्ट डाल कर पैडिकूर के लिए पान त्यार है 15-20 मिनट के लिए पैरों को डुबो कर रखेंगे मैंने अपने पैरों पर ब्लीच नहीं करवाई मेरे पैरों पर ज़्यादा टैनिंग नहीं थी मैं बीच बीच में अपने आप खुद भी पैडिकूर करती रहती हूँ लेकिन अगर आपके पैरों पर ज़्यादा टैनिंग है तो आप पहले ब्लीच करवा सकते हैं तो अभी नेल्स पर ये क्रीम लगा रहे हैं ताकि नेल्स सोफ्ट हो जाएं पानी में पैरों को रखे हुए 15-20 मिनट हो चुके हैं तो अभी इन्होंने अलग लग ब्रेशिस निकाल ले हैं प्यूमिक स्टोन से पैरों की एडियों को साफ किया जा रहा है तो मेरी एडियों बिल्कुल साफ है बिल्कुल भी फटी नहीं है क्योंकि मैं अपने पैरों को खुद भी साफ करती रहती हूँ पैडिकोर घर पर ही कर लेती हूँ अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ शेयर करूँ कि मैं घर पर ही पैडिकोर कैसे करती हूँ तो आप कमेंट बोक्स में जरूर लिखें मैं आपके साथ जरूर शेयर करूँगी तो ये ब्रेश मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये बहुत ही सॉफ्ट ब्रेश है ये स्पेशली फिंगर्स के लिए तो नेल्स के आसपास की स्कीन थोड़ी सी डार्क हो जाती है तो ये बहुत सॉफ्ट ब्रेश है पैरों का भी हमें ध्यान रखना चाहिए पैरों की बिदोलत ही हम चल फिर सकते हैं पैरों की इंपोर्टन्स तभी समझ आती है जब कोई प्रॉब्लम होती है तो पैरों का ध्यान जुरूर रखें अपनी एडियों को फटने ना दें अगर आपके पैर सुंदर है तो आपके पास सिंपल चपल भी है तो वो भी सुंदर लगेगी लेकिन अगर आपने महेंगी से महेंगी ब्रेंडिड चपल भी डाली है और आपके पैरों की एडियों फटी है जब पैर सुंदर नहीं लग रहे तो सब बेकार है पैरों की एडियां साफ करने के बाद अभी पैरों पर स्क्रब लगाया है तो अभी स्क्रब किया जा रहा है पैरों को स्क्रब करने के बाद स्क्रब को उतार दिया गया है तो अभी पैरों के नेल्स पर फिर से क्रीम लगाई जा रही है ताकि नेल्स सॉफ्ट हो जाएं तब नेल्स को साफ करने की बारी है तो अभी इन्होंने लिया है क्यूटिकल पुशर जिससे जो नेल्स के पास की स्कीन होती है उसको पीछे की और पुश करते हैं ताकि नेल्स बड़े दिखे और साथ ही साथ पॉटन से नेल्स को साफ भी करते जा रहे हैं क्रीम उतार रहे हैं कि बारी है टूम इस तरह से हम नेल्स को अच्छे से साफ करना है। नेल्स के अंदर अगर कोई मैल है तो वह निकालनी है तो नेल्स को अच्छे से साफ करके नेल फाइलर से शेप बनानी है। तो अभी ये नेल्स के आसपास की डेड़ स्किन को निकाल रहे हैं ये बहुत ही अच्छा टूल है कर दो अच्छा टूल है कर दो अच्छा टूल है तो अभी नेल्स की शेप बन चुकी है तो अभी मसाज की बारी है तो दस से पंदा मिनट इनों ने मेरे पैरों की मसाज की तो मसाज करने से पैरों को बहुत ही अराम मिला अगर हम महिन्य में एक बार भी हम घर पर ही पैडिक्यूर कर लें तो भी हमारे पैर साफ सुत्रे और सुंदर लगेंगे आपको पैडिक्यूर का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं उमीद है कि आपको ये पैडिक्यूर देखकर आप घर पर भी अपना पैडिक्यूर खुद कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें साथ ही मेरे चैनल मौनिकास डियाईवाई को सब्सक्राइब भी तो अभी मैं आपको अपने पैरों का फाइनल लुक भी दिखाऊंगी तो अभी ये मसाज कंप्लीट करेंगे तो फिर उसके बाद नेल पेंट भी लगाएंगे तो मसाज करने के बाद नेल के उपर क्रीम लगी हुई थी तो वो इन्होंने साफ कर दी है ताकि नेल पेंट लगा सकें हुआ है तो टो ऎ लगाई पेंटी तो अभी तो आप करेंगे तो करेंट भी तो कर दो कर दो कर दो तो अभी लास्ट स्टेप नेल बेंट का तो वह अभी अभी नेल बेंट कम्प्लीट हो गया है तो यह है मेरे पैरों का फाइनल लुक पैडिकूर करने के बाद तो आप देख सकते हैं कि कितना फरक आ गया है पैरों में हुआ है करना करणा